जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो हम लेकर आए हैं Karva Chauth की असली कहानी। तो चलिए सुनते हैं, पौराणिक कहानी है ये असली। इसमें मैं सभी बताऊंगी Karva Chauth कब से शुरू हुई और क्या Karva Chauth की कहानी से महत्व है। चलिए तो चलिए जानते हैं, क्या आप जानते हैं Karva Chauth की असली कहानी और इस स्त्री की वजह से मिला है व्रत को ये नाम। सनातन परंपरा में सुहागिन महिलाओं द्वारा Karva Chauth का व्रत रखा जाता है। यह व्रत हिंदू परंपरा का खास प्रतीक है। विवाह और दाम्पत्य की मधुरता की और पवित्रता का प्रतीक है। यह त्यौहार हर तरीके से बेहद खास होता है। इस व्रत की कहानियों में एक स्त्री वीरावती की कथा बहुत प्रसिद्ध है। वीरावती एक सेठ की पुत्री है और उसके सात भाई हैं। Karva Chauth के व्रत के दिन वह भूल से बिना चांद देखे भोजन कर लेती है। इससे उसके पति की मृत्यु हो जाती है। बाद में वह पश्चाताप और अनुष्ठान करती है, जिससे उसका पति जीवित हो जाता है। Karva Chauth के तौर पर लगभग सभी ने यह कथा सुनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। यमराज का वरदान है Karva Chauth. असल में यह सिर्फ व्रत का लाभ बताने वाली कथा है। कार्तिक की चतुर्थी का नाम Karva Chauth कैसे पड़ा, इसकी कहानी कुछ और ही है। असल में यह करवा नाम की एक दूसरी स्त्री की कहानी है, जिसने सावित्री की तरह अपने पति के प्राण यमराज से बचा लिए थे। तब यमराज ने करवा को उसकी पति श्रद्धा देकर वरदान दिया था। पति की श्रद्धा को देखकर वरदान दिया था कि इस विशेष दिन को तुम्हारे नाम के व्रत से जाना जाएगा और जो स्त्री ऐसा व्रत करेगी उसे अखंड सुहाग बने बना रहेगा। तब से ही Karva Chauth व्रत की परंपरा चल पड़ी है। जानी चलिए जानते हैं Karva Chauth की असली कहानी। प्राचीन समय में एक करवा नाम की एक पतिव्रता स्त्री थी। वह अपने पति के साथ नदी किनारे के एक गांव में रहती थी। उसका पति वृद्ध था। एक दिन वह नदी में स्नान करने गया और नदी में नहाते समय एक मगर ने उसे पकड़ लिया। इस पर व्यक्ति करवा करवा चिल्लाकर अपनी पत्नी को सहायता के लिए पुकारने लगा। करवा पतिव्रता स्त्री थी। आवाज़ को सुनकर करवा भागकर अपने पति के पास पहुंची और दौड़कर कच्चे धागे से मगर को आन देकर बांध दिया। मगर को सूत के कच्चे धागे से बांधने के बाद करवा यमराज के पास पहुंची। सीख का यह है महत्व।
वे उस समय चित्रगुप्त के खाते देख रहे थे। करवा ने सात सींक ले उन्हें झाड़ना शुरू कर किया। यमराज के खाते आकाश में उड़ने लगे। यमराज घबरा गए और बोले, देवी तू क्या चाहती है? करवा ने कहा, हे प्रभु, एक मगर ने नदी के जल में मेरे पति का पैर पकड़ लिया है। उस मगर को आप अपनी शक्ति से अपने लोक नरक में ले आओ और मेरे पति को चिरायु करो। करवा की बात सुनकर यमराज बोले, देवी अभी मगर की आयु शेष है, अतः आयु रहते हुए मैं असमय मगर को मार नहीं सकता हूँ। इस पर करवा ने कहा, यदि मगर को मारकर आप मेरे पति की रक्षा नहीं करेंगे तो मैं साप देकर आपको नष्ट कर दूंगी। करवा की धमकी से यमराज डर गए। वे करवा के साथ वहां आए जहां मगर ने उसके पति को पकड़ रखा था। यमराज ने मगर को मारकर यमलोक पहुंचा दिया और करवा के पति की प्राण रक्षा कर उसे दीर्घ आयु का वरदान दिया। जाते समय वह करवा को सुख समृद्धि देते गए तथा यह वर भी दिया, जो स्त्री इस दिन व्रत करेगी उनके सौभाग्य की मैं रक्षा करूंगा। करवा ने पतिव्रत के बल से अपने पति के प्राणों की रक्षा की। इस पर इस घटना के दिन से Karva Chauth के व्रत का में करवा के नाम से प्रचलित हो गया। जिस दिन करवा ने अपने पति के प्राण बचाए थे उस दिन कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की Chauth थी। हे करवा माता, जैसे आपने करवा अपने पति के प्राण बचाए रक्षा की, वैसे ही सबके पतियों के जीवन की रक्षा करना करवा माता। तो जय हो करवा माता की। ये कहानी आपको कैसी लगी? अगर कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। फिर मैं मिलूंगी ऐसी ही एक और वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।